आज के समय में दातों की समस्या काफी कॉमन हो गई है जो हर उम्र के लोगों में देखी जाती है बता दे कि दातों में अक्सर लोगों को कोई न कोई दिक्कत होती रहती है अगर कोई दातों की निये में देख भाल और चेक अप कराता है तो दातों की समस्या से आसानी से निप्ता जा सकता है लेकिन अक्सर लोग दातों से जोड़ी दिकतों को इग्नोर कर देते हैं और धीरे धीरे ये समस्या बढ़ने लगती है फिर आगे चल कर गंभी रूप ले देती है मसूडों में होने वाली समस्या सबसे जादा खतरनाक होती है अगर इसे बिना इलाज के छोड़ दिया चाए तो वो आसपास की हड़ी को गला पी सकती है कई बार लोगों को मूँ या दात्म में कुछ संकेट दिखाइदेते हैं जिनने वह अकसर अंदेखा कर देते एं ऐसा करना गलत है मूँ या जीब पर सूजन आना गंभीर बिमारी का संकेट हो सकता है अगर आपके मूँ में जीब में गाठ या सूजन है तो dentist को दिखाना चाहिए इन में अधिकतर मामलों में खतरा तो नहीं होता लेकिन cancer का लक्षन भी हो सकता है अगर आपके मुँमें च्छाले बने रहते हैं और 10 दिन बाद भी टीख नहीं हो रहे हैं निगलने में कटनाई या कुछ खाने में दर्ध हो रहा है तो तुरंट डॉक्टर को दिखाएं मसूडों में खून आना मसूडों की बिमारी का संकेत होता है जब भी कोई ब्रश करता है उसके मुम से खून आता है तो ये मसूडों की बिमारी का संकेत होता है इसका इलाद समय पर ना किया जाए तो गंभीर समस्या हो सकती है फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बोल्ड स्काय को सब्सक्राइब करना ना भूलें